मोहन और पिंकी की टेक्नोलॉजी पर नज़र। शाम का वक्त था। मोहन आराम से अपने कुर्सी पर बैठे हुए अखबार पढ़ रहे थे। पिंकी अपने कमरे में अकेली थी, अपने फ़ोन पर कुछ करने में व्यस्त। मोहन के चश्मे पर धूल जमी हुई थी और वह कभी कभी उन्हें साफ करते थे। उनकी शेरवानी उनके शरीर पर बैठी हुई थी, जो उनके परंपरागत रवैये को दर्शाती थी। वह कुछ एक पन्ने पलटते रहे, कभी कभी अपनी कुर्सी पर हिलते भी। अचानक पिंकी का जोरदार हंसने का आवाज़ मोहन के कानों तक पहुंचा। मोहन घबराकर अपने चश्मे को एक तरफ रखते हुए बोले, कौन है वहां? कहीं कोई भूत तो नहीं आ गया? पिंकी ने जोर से हंसते हुए कहा, पापा, भूत नहीं, मैं टिकटॉक Video बना रही हूँ। मोहन बिना कुछ समझे बोले, टिकटॉक क्या है ये? कब से सब्जियां उग रही हैं फ़ोन में? पिंकी हंसते हुए बोली, पापा, टिकटॉक एक ऐप है जहां लोग Video बनाते हैं और शेयर करते हैं। ये सोशल मीडिया का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। मोहन अचरज में पूछते हैं, सोशल मीडिया क्या है ये? कहीं ये भी कोई नया भूत तो नहीं है? पिंकी मुस्कुराते हुए बोली, पापा, सोशल मीडिया वह जगह है जहां लोग अपनी तस्वीरें और Video शेयर करते हैं। मैं भी वहां पर हूं और अपने दोस्तों के साथ बातचीत करती रहती हूं। मोहन हैरान होकर बोले, लेकिन ये तो बहुत खतरनाक लग रहा है। इतनी सारी चीज़ें फ़ोन में कैसे आ गई? कोई जादू तो नहीं हो गया? पिंकी हंसते हुए बोली, पापा, ये जादू नहीं है, ये तकनीक है। आप भी इसे सीख सकते हैं अगर आप चाहें। मोहन अपनी शेरवानी को सुधारते हुए बोले, मैं तकनीक सीखूं? बेटी, मेरे दिनों में ये सब नहीं था। हम लोग बस अखबार पढ़ते थे या रेडियो सुनते थे। ये सब नया नया जादू मुझे समझ में नहीं आता। पिंकी मोहन को समझाते हुए बोली, पापा, आप भी इसे सीख सकते हैं। मैं आपको सिखा दूंगी कि टिकटॉक कैसे काम करता है। देखिए, मैं अभी एक Video बना रही हूँ। मोहन बेचैन होकर बोले, ये टिकटॉक वाला Video कैसे बनता है? क्या कोई भूत आ जाता है फ़ोन में? पिंकी मुस्कुराते हुए बोली, नहीं पापा, कोई भूत नहीं आता। आप देखिए मैं कैसे Video बना रही हूँ। और वह अपने फ़ोन पर कुछ करके मोहन की ओर देखने लगी। मोहन हैरानी से पिंकी को देखते हुए बोले, बेटा, ये सब क्या हो रहा है? मुझे तो समझ में नहीं आ रहा। मैं तो बस अखबार पढ़ने आया था, ये सब क्या हो गया? पिंकी मुस्कुराते हुए बोली, पापा, आप बस देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ कि टिकटॉक कैसे काम करता है। और वह अपने फ़ोन पर कुछ देर तक काम करती रही। मोहन घबराकर बोले, बेटा, क्या ये भी कोई नया जादू है? क्या कोई भूत आ गया है? पिंकी हंसते हुए बोली, नहीं पापा, ये जादू या भूत नहीं है। मैं बस अपना टिकटॉक Video बना रही हूँ। देखिए, मैंने आपका Video भी रिकॉर्ड कर लिया। मोहन हैरान होकर पूछते हैं, मेरा Video? लेकिन मैंने कोई Video नहीं बनाया। क्या आप मेरे बारे में Video बना रही हो? पिंकी मुस्कुराते हुए बोली, हाँ पापा, मैंने आपका Video रिकॉर्ड कर लिया जब आप अखबार पढ़ रहे थे। आप बिल्कुल दिखते हैं जैसे कोई टिकटॉक स्टार। मोहन।